बिसमलाह रहामानीरहीम असलामsemble उलाइकुम जेकलाइब के तमाम दर्सकों का हम सब बहुत भुत खेरमक्दम करते हैं और आज जो प्रोग्राम है इसमें हम बैक टुविलेज प्रोग्राम पर बात करेंगी किप ने प्रोग्राम के करया लेकिन इस मरहले में लोगों की काफी कम तैदाद ने इस प्रोग्राम में शिरकर किया क्योंकि पिछले जो दो सिलसले इसमें किये गए थे उसमें काफी सारे वादे लोगों के साथ किये गए थे कि हम आप से जितनी भी काँ वहां पर प्रेजन्ट किये गए बड़े बड़े ऑफिसर उसके सामने वो बैद में नहीं हुए उसकी वाज़ से बैक टू लेज फेज थर्ड में जितना भी पैसे लगाया वो जाया हो गया इसी चार्चा पर हमारे साथ बात करने के लिए मैजूद है पीर शाहबाज ब्लॉक डेवलप्मेंट चियर्मन वेरी नाग शाबद साब बहुत बहुत खेर मगद में आपका ये बताएए बैक टू लेज टूगरम थर्ड हो गया आपका काफी एहम रोल रहता है पंजायत का तो किस तरी किसे रेस्पोंस रहा है लोगों का देखिए रोप साब सबसे पहले आपका शुकरिया जब सरकार ने पहले ये काम हाथ में लिया कि सेक्टरेट से मुलाजम जाएंगे और वो गाओं में रहेंगे एक रात और दो तिन वो गुजारेंगे गाओं में उन गरीब लोगों के पास जो गरीब लोग सेक्टरेट तक नहीं पहुँच सकते कमिशनर सेक्टरी तक नहीं पहुंच सकते डिप्टी कमिशनर जों के आफ़स में नहीं पहुंच सकते गरीब लोग हैं तो सरकार ने फैसला लिया है कि हम सरकार को ही आज गाउं में बेज़ दें तो पहली जो बैग टू बलेज हुई आपको मैं उसके फोटोग्राफ देखूँगा कि मैं कुछ हलकूं का आपका नाम दूँगा कि वहां पे विजटिंग अफिसरों को माला डाली लोगों ने डोल बजाया लोगों ने विजटिंग अफिसरों के सामने जैसे कि कभी कोई कैबिनिट मिनिस्टर किसी कानस्ट उनसी में जाता था या चीफ मिनिस्टर कानस्ट उनसी में जाता था तो लोग किस तरह उसका इसकबाल करते थे तो सेम उसी तरह लोगों ने विजटिंग अफिसरों का इसकबाल किया था लोगों का एक्सपेक्टेशन ये था सरकार के साथ कि आज जो हमारी दैरीने मांग है जो जो आज हम नोट करवाएंगे विस्टिंग अपसर के सामने और पंचाईतियों के सरवराई में तो उसको जाके उसका कल इजाला निकलेगा और बढ़ चरके लोगों ने उसमें पाटिस्पेट किया लेकिन बदकिस्मती के साथ लोगों को वही फिर नराशा मिली कोई पास्ट्यू रोल नहीं रहा तो उसके साथ साथ पिर सरकार ने नेक्स्ट एयर फिर बैक्टू विलेज टू किया बैक्टू विलेज टू में भी लोगों ने 30% ने हिस्सा लिया क्योंकि जब पहले बैक्टू विलेज में काम नहीं हुए लोगों को तो नहीं आये वो फिर आप बैक्टू विलेज थर्ड पर अगर हम आएंगे इसमें मैंने पहले पिर अपने इंट्रिवू में कहा कि आज कि जितने बैक टू विलेजिस हुई कश्मीर के अंदर उसमें टोटल पांच परसन लोगों का रूल रहा उन्हीं पांच परसन टू में गौर्वर्मेंट के इंप्राइब भी थे पंचाइद के पंच सरपंच भी थे तो भी पांच परसन लोग आए और आम लोगों ने इस पार्टिसपेशन इस बैक टू विलेजिस थर्ड में नहीं किया रिजन ये रहा कि लोगों के काम नहीं हुए मैं आपको ये बात बोलू कि मेरे इसमें बुलाग में उनिस हलके हैं और उनिस हलकों में हमने बैक टू विलेजिस के पांच काम किये हैं साथ काम सौरी साथ काम किये हैं मैंने उनिस हलकों में तो उन कामों को सरकार ने इतना प्रेशराइज किया ओपर गौर्वर्मेंट ने इंप्राइज को बीडियू को S.O. को P.O. को B.D.C. चेयर परसन मेने आगे प्रेशराइज कि अपने सरपंचू को सरपंचू ने प्रेशराइज कि अपने प्रेशराइज को और वो काम एक बहुत अच्छी कॉल्टी के बना के दिये P.R. आईज ने पंचाईटो ने लेकिन मारेच से लेके जो आज के हमारे गवर्नर साहब, लेक्टरिन गवर्नर साहब, इसका जो बैक ग्राउंड है वो हमने जब देखा जानने की कोशिश की, ये एक पुलिटिकल लीडर भी रहें लोगों का दुखदर्द अच्छी से समझ सकते हैं और ये ग्रास रूट लेवल पर काम करना चाहते हैं मुझे लगता है कि बैक टू विलेज थर्ड जो हुआ है शायद इस गवर्नर के साथ इसका अजाला होने वाला है जिस तरही कि से बैक टू विलेज थरी में पंचायट को एक पैकेज भी मिला था शायद मुझे एक्जेकली याद नहीं शायद दस दस लाख रुपे तो उसके बावजूद भी लोगों ने शरकत नहीं की तो उस पैसे का भी क्या देखिए जब ओपर से इनुने सरकार ने फैसला लिया कि हर हम हर पंचायट में जो है हम दस दस लाख रुपे दे रहे हैं तो यहां से रिप्रिजन्टेशन यही पंचायटों की और से बीडिसी चेर्में नोंने मिटिंग की फिर जाके वो कमिशनर मैडम से भी मिले जो कमिशनर सेक्टरी है शीतल नंदा जी उनसे भी मुलाकात की हमने कहा कि यह जो पैकेज आप दे रहे हो यह इसलिए वो दे रहे थी कि लोगों में नारजगी थी यह उनको ग्यूएंट टेक हिसाब से दे रहे थी कोवर्मेंट विस्टिंग आफिसर को कि आप जाओ गाओं में और दस लाग का पुलान वहां से ग्राम साबा से ले लो और उसको ग्राउंट पे इंप्लिमिट करो फिर हमने एक गुजारश की थी कि उसमें हम सपोर्टर्स का थोड़ा कुछ खयाल रखेंगे तो हमारे मैं शुकर गुजार हूँ गौर्णर साब का भी पूरे गौर्णर इंतिजामिया का भी और अपने जो हमारे मैं है शीतल नंदा जी सेक्टरी जो है कमिशनर सेक्टरी उनका भी खास करके डिप्टी कमिशनर अनतनाग ने हमें इसमें बहुत ही साथ दिया तो उनका मैं शुकर गुजार हूँ कि हमने कुछ पैसा सरपंचू के कहने पे उनके डिस्पोजल पे हमने यूस के लिए रखा यूस को हमने उसमें किरकट किट दी वाले वाले किट दी जो भी हो से का मुमकिन वो दिया हमने और वो दस लाग जो है मांग रहे हैं कितने सालों से ology से लोग के पीए सी कपरन पीए सी कमर पीए सीनोगाम नोगाम की पीए सी जो है उसका वो प्लन्ट लेवल कंप्लेट कीया है आठ साल से छे साल से वाहीं पे ठफ हुँआ काम लोग वेट करे हैं कि पीए सी हमें बने ¡गी! मैं जमलगाम की बात करो बटगुंड एबी की बात करो अमुए एबी की बात करो तो लोगों ने बड़े बड़े प्रोजेक्ट रखे थे और दूसरी बात एक एहम पॉइंट में आपका बोलूँगा कि आज के पंचायत के मिमरान जो है चाहे पंच हो या सरपंच हो इनका ये विजन बड़ा है आज के सरपंच मौजूद इस बात पर मौजूद नहीं है कि वो गली बनाना चाहते हैं ड्रेन बनाना चाहते हैं कोचा बनाना चाहते हैं नहीं भई, साब ये गलत है आज का सरपंच आज का पंच आज की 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 पंच मैं गुजारश करूंगा कि सरकार पंचायतू को बिल्कुल पावरफुल बनाए ताकि ये पाइच सरपंच जाके आके ग्राउंड पे काम कर से शावासा मुझे बताए जब ही वैक्ट विलेज थर्ड फेस के अनॉस्मेट की गए तो जब ये बोला गया कि इसमें ऐसे पंचा हुआ हुआ कि सरकार की तरफ से एक और्डर हुआ और जब इन पैसों की बात आया कि हम फंडिंग करने जा रहे हैं इन हलकों को हम फंडिंग करने जा रहे हैं तो उसके साथब एक लाइन ओर लिखी थी कि इसमें e-tendering होगा वो सरासर उस हलके के लोगों के साथ नायंसाफ अब मैं बोलूगा किस तरह है जब e-tendering होगी e-tendering में contractor आएगा आज online tender होते हैं तो कोई भी एक आदमी उसमें apply कर सकता है वो किसी को भी जो below rate पे जाएगा उसको वो अलाट हो जाएगा फिर मुझे बोलिए कि गाउं में package देने की फिर जूरत क्या है जब बाहर का आदमी अगा किवा बीजा लिए ब comics फिर आया में यह होते हैं कि जिस गाउं में काम ओ जिस गाउं के लिए पैसा जाए उसी गाउं के मजदूर ₹ भी काम करें दिर जो वाँब के मजदूर लोग है उस्छीप हलके मज़डूरी उन्ही लोगों को मिलनी चाहिए या जो कारी करहे अब हमें लगाने को पैसा मिलना चाहिए यह इत एंडरिंग का जो जितना भी सिस्टम में खातम होना चाहिए यह पंचाय को का अंडर रहना चाहिए पंचाय अपने उन गाउं के लोगों को को गरीब लोगों को टाके वहाples पे डोर स्टेप पर रोजगार दे सके मैं यहां पर आपको रोकना चाहूंगा, जिस तरीके से आप दूसरे रंगत देने की कोश्च कर रहे हैं, इटेंडरिंग में आपके गाउं के लोग भी हिस्सा ले सकते हैं, वो भी इटेंडर डाल सकते हैं, रही बात सरकार ने इसमें ये कहा था कि इसमें एक कॉनस प्रेंस इतने काबिल हैं, इतने हुनरमन हैं, इतने जानने वाले हैं कि उसकी मिसाल में आपको दूँगा, रेंसोगूंड एक हलका है हमारा रेंसोगूंड ए, उसमें डेड़ करोर रुपया पंचायत ने इन्वेस्टि किया, डेड़ करोर रुपय का काम किया, जब उस पंचायत क तो डेड़ करोड में कोई दिकत नहीं आई तो आज 10 लाख में कहां से दिकत आईगी नमर एक नमर दो जो है ईटेंडरिंग का जो सवाल है आपने का कि पंचाइट के लोग इसमें उसको फालो कर सकते हैं आपलाई कर सकते हैं कि यहां पे बेरोजगारी हैं यहां पर पकुछ अरियरिया है योग इटेंडरिंग नहीं जानते हैं करके ऐसे हैं कि उन बचायरों को पता ही निया कि टेंडर क्या होता है तो वहां से जिनाब को न अपलाई करेगा पड़े लिखे लोग कुछ हलकों में काम है अगर वहां पर एटेंडरिंग होगा उन हलकों को बहुत बड़ा नुकसान होगा इसलिए हमने आवाज उठाई थी प्रोटेस्ट भी किया था कि ए-टेंडरिंग का जो मसला ये खत्म होना चाहिए जिस तरह पंचायते काम कर रही थी पंचायत को डिस्टरब ना किया जाए ये पैसा भी पंचायतों के डिस्पोजल पे ही खरच होना चाहिए मैं मुदेश से हटके कुछ सवाल आपसे पूछने चाहूंगा रिसेंटली पंचायट की तरफ से सपोर्ट सेक्टिविटीज के लिए काफी सारे फंड्स वागुजार किये गए तो किस तरीके का रेस्पॉंड है ग्राउंड मैं देखिए मैं आपको बोलूँ बहुत ज़्यादा पैसा नहीं था यह हर एक पंचायट को बीस हजर का सामान दोना था हाँ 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 तो बीस हजर हमने हर एक पंचायट को दिया था तो उन में पंचायटों ने पंचायट सेक्टरीज जो हैं सरपंच हैं या बुला काफिस के इननों ने वो सामान एवेलेबल करवा के तो हमारे बच्च siento को दिया हम चाहते हैं कि यहां का जो यूछ है यहां के यूछ में बहुत टैलेंट है लेकिन यहां के यूछ के टैलेंट को पिछले 30 साल से दबाया गया जितनी भी यहां सरकारे आईं जितने भी यहां पे हुक कि वो कश्मीर का नाम रोशन करेंगे पूरी दुनिया में जाके, मुलक में नहीं पूरी दुनिया में जाके अपने इस मुलके कश्मीर का नाम रोशन कर सकते हैं, लेकि उनको थोड़ा बूस्ट की जूरत है, थोड़ा उनको सहरा देना है, उनको खड़ा करना है, क्यूंकि बेरोजगारी है, पड़े लिखे नोजवाने हमारे पीएजडी करके हैं, पीजडी करके हमारे बचे बच्चें बैठी हैं, रोजगार नहीं मिल रहा है, खेल कूद के मैदान में बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं, और हम मैं अपील करूंगा, गवर्नल इंतिजामिया से, कि यूथ को फरंट पे लिया जाए, आने वाला जो भी कोई फैसला होगा, उस फैसले में यूथ का एक बहुत बड़ा रोल रहेगा, तो मैं चाहता हूं कि यहां के यूथ को हमें सपोर्ट करने की जूरुत है, उनको टैलन्ट को नहीं दबाना चाहिए, वो जाके कश्मीर का नाम कहीं पे भी रोशन कर सकते हैं, आर्टिकल 370 हटने के बैद आज पहली बार पंचायत एलेक्शन होने वाले हैं, बाई एलेक्शन, जहां जहां पे पंचायत की सीट खाली है, तो आपको क्या लगता है, लोगों का क्या रिस्पोंस रहेगा, देखिए, मैं अपने ब पार्टिस्पेट करना चाते हैं, हमें क्या करना है, तो मुझे लगता है कि लोग ग्राउंड लेवल पे काम करना चाते हैं अपने हलके में, अपने हलके की विरोजगार क्यों खत्म करना चाते हैं, तो लोगों का मुझे रहेगा कि मुझे लगता है कि इसमें पंचों का किसी के खिलाफ कुछ नहीं है, हमारे पंच सर पंच इतना ही करना चाहते हैं, यह आपके केमरे के वसादत से मैं कहना चाहता हूँ, कि हमारे पंच सर पंच किसी के खिलाफ नहीं है, कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, वो इतना ही कर रहे हैं कि अपने हलके में वाली बात नहीं है क्योंकि हमारे पांच सरपंच या हमारा रूलू डेवर्मिट जो है कोई गलत काम नहीं कर रहा है जो गलत काम नहीं करेंगा उसको डर किस बत करें एक आखरी सवाल मैं आप से पूछने चाहूंगा आपके आप ब्लॉक में हालसडार नाम का एक विलेज है जो मौडल विलेज है 2006 में उसको मौडल विलेज करार दिया उसका दर्जा दिया गा लेकिन हमने भी पिछली बार उस पर स्टोरी की लेकिन वहां पर मौडल जैसे कुछ नहीं दिखा हमें तो अपनी लेवल पर आपने क्योंकि वह ब्लॉक पर के हतुत में आता है सारा तो उस पर क्या करवाई की आपने देखिए ये तो रोफ साब बहुत पहले की बात है तो जहां तक मुझे इसके बारे में ख़बर है कि वहां पर काम हुआ था मैं आगर यह कहूं के काम हुआ ही नहीं था वो भी गलत बात है वहां पर आपने देखा होगा CIC की बिल्डिंगे इसके बानी है बाग की शापिंः कंपाट बने हैं वहां पर कुछ अफराद ने अपने से। आमल नास्क को वकफ करेंगे तो उनके साथ नाइसाफी हुई है ये बेहकीकत है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए तो ये थे पीर शाहबाज ब्लॉग डेवलप्मेंट चेर मैं वेरीना जो बैक टू विलेज प्रोग्राम में कम लोगों की कम शिर्कत बात कर रहे थे आप जेके लाइव के साथ बने रहे हैं हम आगे भी इसी तरीकी के इंटर्व्यू आप तक पहुंचाने की कोश्च करेंगे खुदाफिस